आइए देखते हैं नंबर्स को इंडियन नंबर सिस्टम में कैसे लिखें। यहाँ पे इसे वन कहेंगे, टेन, हंड्रेड, थाउजेंड, ये होगा टेन थाउजेंड। थाउजेंड में होते हैं तीन जीरोस, तो तीन को मैं अलग कर लेता हूं, तो ये होगा टेन और थाउजेंड। ऐसे ही अगर फाइव जीरोस हो मेरे पास तो फाइव जीरोस वाले को कहते हैं वन लाख, यानी एक लाख रुपए, यानी तीन जीरोस होंगे थाउजेंड, फाइव जीरोस होंगे लाख। ऐसे ही सिक्स जीरोस होंगे फिर मेरे टेन लाख, टेन अलग और ये फाइव जीरोस लाख होंगे। अगर सेवन जीरोस होते हैं तो ये मेरा होगा वन करोड़, यानी एक करोड़ रुपए, यानी इसमें होंगे सेवन जीरोस। और अगर एट जीरोस होंगे तो ये टेन अलग, बाकी सेवन जीरोस अलग, तो ये होगा टेन करोड़। तो इंडियन सिस्टम में मेरे पास होता है थाउजेंड तीन जीरो पे, पांच जीरोस पे लाख और सेवन जीरोस पे करोड़।